अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। तो यहाँ पे फाइनली एनटीए की तरफ से NEET UG 2023 के एप्लीकेशन फॉर्म्स रिलीज़ कर दिए गए हैं। Official Notification यहाँ पे आ चुकी है, अभी अभी पोर्टल पे एनटीए के पोर्टल पे अपडेट हो चुकी है। मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में समझाने जा रहा हूँ क्या कुछ यहाँ पे आ चुका है, कब से फॉर्म लगाने, क्या कुछ रहने वाला, सब कुछ डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर ले तो देखते हैं क्या कुछ अपडेट यहाँ पे आ चुका है। देखिए, मैंने आज सुबह ही वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको बोला था कि नीट के एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो या तो आज आ जाएंगे या तो कल आ जाएंगे। तो डेफिनेटली आज ही यहाँ पे फाइनली आ चुके हैं। यहाँ पे डेट भी आप देख सकते हैं, छः मार्च 2023। Inviting online application forms for NEET UG 2023 registration, यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन एनटीए की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे नीचे नीचे आके हम देख लेंगे, इसमें यहाँ पे B H M S, B M S, B U M S की सारी सीट जो होंगी वो NEET UG के थ्रू ही फिल फिलअप हो जाएंगी और बी एच एम एस की स्पेशली सीट जो है वो भी इसी के थ्रू फिलअप हो जाएंगी। उसके साथ साथ पहले यहाँ पे हम देख लेंगे एप्लीकेशन फॉर्म्स की जो डेट्स हैं वो यहाँ पे देख लेंगे, उसके बाद हम फर्दर डिस्कस करेंगे। देखिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके आज से लगना शुरू हो चुके हैं और 6 अप्रैल आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। 6 अप्रैल शाम के 9 बजे तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लगा सकते हैं। फ़ी की यहाँ पे जो है आपको 6 अप्रैल तक आपको अपनी फ़ी जो है सबमिट करनी पड़ेगी। उसके बाद करेक्शन विंडो जो है वो सेपरेटली अनाउंस कर दी जाएगी, कब ओपन हो जाएगा उसकी डेट्स यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे मेंशन नहीं किए गए हैं। फ़ी की यहाँ पे अगर हम बात करें, फ़ी यहाँ पे डिफरेंट रहने वाले, इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए डिफरेंट रहने वाले और आउटसाइडर्स के लिए यहाँ पे डिफरेंट रहने वाले। इंडिया में यहाँ पे जनरल कैंडिडेट जो ओपन मेरिट के उनको 1700 फी लगने वाली है। उसके बाद जनरल E W S, O B C, N C L के कैंडिडेट्स हैं 1600 उनकी फीस लेने वाली है। एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के कैंडिडेट्स के लिए और उसके साथ साथ थर्ड जेंडर के जो कैंडिडेट्स हैं उनको 1000 फी रहने वाली है। आउटसाइडर्स के लिए यहाँ पे 9500 फी रहने वाले और उसके साथ साथ जी एस टी के चार्जेस भी आपको रहने वाले। उसके बाद एग्जामिनेशन सिटीज़ जो होंगी वो अनाउंस लेटर कर दी जाएंगी, उसकी फिलहाल यहाँ पे डेट्स नहीं आ चुकी हैं। एडमिट कार्ड्स की भी यहाँ पे डेट्स कुछ आ नहीं, नहीं इन्होंने मेंशन किए हैं, उसकी भी डेट्स लेटर अनाउंस कर दी जाएंगी। उसके बाद एग्जामिनेशन की यहाँ पे अगर हम बात करें, एग्जाम आपका जो है वो 7 मई को यहाँ पे रहने वाला है, सैटरडे को। उसके बाद ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन की बात अगर करें, 200 मिनट का आपका टाइम रहने वाला है, यानी कि 3 घंटे 20 मिनट का यहाँ पे रहने वाला है। टाइमिंग की बात करें, 2 बजे से लेकर साढ़े पाँच, पाँच बजकर बीस मिनट तक आपको यहाँ पे टाइम दिया जाएगा। उसके बाद सेंटर डेट्स और शिफ्ट नीट के जो है वो जब एडमिट कार्ड आ जाएगी, सेंटर और शिफ्ट वगैरह आपको उसी में मेंशन कर दिया जाएगा जो आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। उसके बाद रिकॉर्डेड रेस्पॉन्स जो ओ एम आर शीट की आपकी है वो भी जो है वो वेबसाइट पे, एनटीए की वेबसाइट पर लेटर अनाउंस कर दी जाएगी। और वेबसाइट जो है यहाँ पे W W W dot N T A dot A C dot in और उसके साथ साथ H T T P S NEET dot N T A dot N I C dot in और उसके साथ साथ जो आपका रिजल्ट होगा वो लेटर अनाउंस कर दिया जाएगा जब आपका एग्जाम आ जाएगा। कुछ डेट्स इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं की है, वो फिलहाल बाद में ही जो अनाउंस कर दिए जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ पे कुछ और इसमें इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। जो टेस्ट आपका रहने वाला है उसमें आपको 200 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहने वाले हैं। जैसे आपको पता है कि एनसीईआरटी ने जो सिलेबस रिड्यूस किया उसका मैंने आपको पहले ही बोला था कि NEET UG 2023 पे उसका कोई भी इंपैक्ट रहने वाला नहीं है।
इसमें आपको फिजिक्स से 50, केमिस्ट्री से 50, जूलॉजी बॉटनी से 50 50 रहने वाले। टोटल यहाँ पे आपको 200 क्वेश्चंस आ जाएंगे। 200 क्वेश्चंस को आपको तीन घंटे 20 मिनट का टाइम यहाँ पे मिलने वाला है, यानी कि 200 मिनट्स यहाँ पे आपको टाइम मिलने वाला है। और उसके साथ साथ आपका जो पेपर होगा वो तेरह लैंग्वेजेस में कंडक्ट किया जाएगा, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, आसामीज, बंगाली, गुजराती और बाकी सारे जिसमें यहाँ पे उर्दू, तेलुगु, तमिल वगैरह भी मैंशन किए हुए हैं। तो इस तरह से आपका NEET UG का पेपर रहने वाला। तो डेट्स यहाँ पे आ चुकी है, मैंने आपको डिटेल में समझा दिया। अब यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, वो यहाँ पे आप देख लीजिए स्क्रीन पे। इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म आपका जो ऑनलाइन मोड में ही रहने वाला वो आपको पता ही है। और उसके साथ साथ वेबसाइट भी यहाँ पे neet dot N N T A dot N I C dot in. उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको सबमिट करना पड़ेगा। एक ही फॉर्म आप एक बार जो वो सबमिट कर सकते हैं। और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपकी जो वो वैलिड होनी चाहिए और वो आपके मोबाइल में लॉगिन होने चाहिए, क्योंकि उस पर आपको आगे चल के अपडेट्स वगैरह आ जाएंगे। आधार कार्ड वगैरह डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे जो है वो आपके पास होने चाहिए, जिसमें परमानेंट एड्रेस वगैरह सब कुछ मेंशन होगा, वो यहाँ पे आपको रहने वाला है। अब यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म किस तरह से फिलअप करना है, क्या कुछ करना है, उसके बारे में मैं कल वीडियो डालूंगा, वो भी आप देख के अपना एप्लीकेशन फॉर्म को जो है वो सबमिट कर देना। तो चलिए वीडियो को यहीं पे खत्म कर लेते हैं। ये थी एनटीए की NEET UG 2023 के रजिस्ट्रेशन नोटिफिकेशन जो मैंने आपको डिटेल में समझा दी। कोई कंफ्यूजन डाउट होगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।